नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का फिर से आप लोग के अपने चैनल Fantasy_Winner में। दोस्तों इस वीडियो में हम डीपली कवर करेंगे जो Romania ECS T10 cricket club का एक शानदार मुकाबला होने वाला है। गाइस मुकाबला होगा CLJ vs UCC यानी Cluj Cricket Club versus United Cricket Club के दरमियान। इसके हम रहेंगे बेस्ट एंड बेस्ट टीम करेंगे दोनों टीम का स्टार्टिंग लाइनअप। गाइस दोनों टीम का स्टार्टिंग लाइनअप बताऊंगा और कौन सा प्लेयर रिसेंटली मैच बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है गाइस, और कौन सा ज़्यादातर टीम स्ट्रॉन्ग है और कैसे आप लोग इस मैच में इन्वेस्ट करनी चाहिए गाइस। पूरी तरह से इस मैच की न्यूज़ दूंगा जिसको आप चाह जाओ वहाँ पे एक अच्छी खासी टीम बना पाओ और उस टीम से बड़े से बड़े विनिंग कर पाओ। गाइस अब अब मैच डिटेल की बात लगाई तो ये ECS T10 cricket guys का एक पांचवा मुकाबला है। वहीं बात करें गाइस इनकी वेन्यू की तो ये वेन्यू रहने वाला है गाइस मोआरा वेसल क्रिकेट ग्राउंड जो लफलो में कंट्री में जाए यानी इल्फो कंट्री में है। इनके टाइम की बात लगाई तो ये मैच होगा साढ़े ग्यारह बजे स्टार्ट। उस समय मैं आपको अवेलेबल रहूँगा टेलीग्राम चैनल पे। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगी, तो जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर ले। गाइस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको करना कुछ नहीं गाइस, इस डिस्क्रिप्शन में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर सिंपली ज्वाइन हो जाना। गाइस नहीं तो सर्च जाकर कर लेना Fantasy_Winner, जैसे Fantasy_Winner सर्च करोगे हमारे लोगो ऐसा ही यूट्यूब चैनल की तरह दिखेगा गाइस, आप पे वहाँ पे जाकर ज्वाइन हो जाना। बाकी आपको फाइनल टीम वहीं पर प्रोवाइड करूँगा। आप कर लेते गाइस फटाफट इस मैच के बारे में। तो गाइस इनकी मैच की प्रीव्यू बात करें गाइस तो ये मैच होगा सीएल यानी कि Cluj Cricket Club versus United Cricket Club के। अब हम इस वीडियो में देखेंगे guys player by player record, दोनों मैचेज का रिकॉर्ड गाइस, और कितने मैचेज कौन खेले प्लेयर और कितने रन मारे, प्लेयर बाय प्लेयर पूरा रिकॉर्ड दिखूंगा गाइस। तो बस वीडियो का आप लोग फोकस करते देखते जाओ। वीडियो को फोकस करने से आपको क्या फ़ायदा होगा कि आप प्लेयर बाय प्लेयर रिकॉर्ड दिखेंगे, बैटिंग ऑर्डर देखेंगे तो आप कॉन्फिडेंट हो जाएंगे गाइस कि इसको रखना है इसको नहीं रखना, तो अपने आप से एक टीम बना पाओगे। बस वीडियो पे लास्ट तक बनना। गाइस इनकी रिसेंट मैच परफॉर्मेंस की बात लगाई तो CLJ ने अभी तक दो मैचेज में गाइस एक हारी है और एक जीती है। वही बात करें गाइस यूनाइटेड क्रिकेट क्लब की तो इन्होंने दो मैचेज में गाइस एक जीती है गाइस और इनकी एक नो रिजल्ट रही है। तेरह इनकी दो दो मैचेज का रिकॉर्ड। अब हम देखेंगे guys player by player record CLJ versus CLJ के टीम की बात लगाई तो यानी क्लज क्रिकेट क्लब की तो गाइस इनकी बैटिंग ऑर्डर में आपको दिखेंगे तरनजीत सिंह गाइस, इन्होंने फर्स्ट वाला मुकाबला में एक करेगा ओपन बंदा नौ रन प्लस थ्री विकेट लिया था गाइज। वहीं लास्ट वाला मुकाबला में गाइज बहुत ही हार्ड हिटर है गाइज, अपने टीम में से जरूर जरूर पिक कर लेना। और लास्ट वाला मुकाबला उनहत्तर रन प्लस वन विकेट, बहुत ही बढ़िया परफॉर्म करके दे रहा है, तो गाइज अपनी टीम में इसे जरूर जरूर पिक कर लेना। वही बात करें गाइज शिव कुमार पैंथनी की तो गाइज इन्होंने लास्ट ओपन करेगा भाई, इन्होंने फर्स्ट वाले मुकाबले में तीस रन और लास्ट वाले मुकाबले में फाइव रन। ये बंदा गाइज आपको बॉलिंग नहीं करते दिखेगा। वासु सैनी की बात लगाए तो ये इनकी बैटिंग पोजीशन है टू से थ्री डाउन। पहले वाले मुकाबले में गाइज इन्होंने बत्तीस रन प्लस टू विकेट और लास्ट वाले मुकाबले में आठ रन प्लस वन विकेट, बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्लेयर गाइज।
एक तो ये बैटिंग कर लेता है, ऊपर से बॉलिंग भी कर लेता है, तो गाइस अपनी टीम में जरूर जरूर पिक कर लेना। निशांत देवरे की बात लगाई तो ये भी बॉलिंग बैटिंग दोनों कर लेता है भाई। ये बैटिंग ऊपर करने आता है। ग्यारह रन प्लस वन विकेट पहले वाले मुकाबले में इन्होंने करा था और, और लास्ट वाले मुकाबले में four run plus one wicket. तो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है भाई, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया पिक हो जाएगा। गौरव मिश्रा की बात कर लगाई तो इन्होंने फर्स्ट वाला मुकाबले वन रन प्लस वन विकेट और सोलह run plus one wicket last वाला मुकाबले में लिया था। अरुण चंद्रशेखरन की बात लगाई तो इन्होंने टीम की कैप्टनसी कर रही है, यानी यूनाइटेड क्रिकेट क्लब की है guys, sorry guys CLJ team की तरफ से वो कैप्टनसी कर रहा है। तो गाइज फर्स्ट वाला मुकाबला इन्होंने बॉलिंग करा था बट इनको आ, कुछ खास मौका मिला नहीं और लास्ट वाले मुकाबले में इनको खेलने का नहीं मौका मिला। राजेंद्र सिंह की बात लगाई तो दोनों को दोनों मैच में खेले बट इनको कुछ मौका ही नहीं मिला। सोहेल से लास्ट वाले मुकाबले में सिर्फ फाइव रन बनाए, उसके पहले वाले मुकाबले में इनको मौका ही नहीं मिला। शाहरुख खान साई की बात लगाई तो इनको भी दोनों मुकाबले में कुछ मौका ही नहीं मिला गाइज खेलने का। हैशटैग का मतलब है गाइज कि इनको खेला था बट इनको कुछ मौका नहीं मिला। रविंद्र अथुपति की बात लगाई तो ये ऊपर भी बैटिंग कर लेता है भाई। फर्स्ट वाला मुकाबला में जीरो विकेट लिया था बट अठारह रन बनाए थे और लास्ट वाला मुकाबले में जीरो विकेट लिया था। तो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है, आप चाहो तो इसे पिक कर सकते हो सिर्फ जीएल में। और रुमेश प्रिया रुमेश परित्यानंद की बात लगाई तो इन्होंने खेला था बट इनको दोनों मैचेज में मौका ही नहीं मिला गाइस कुछ करने का। तब इनकी तरफ से बेस्ट प्लेयर की बात लगाई तो आपको दिखेंगे तरनजीत सिंह। आप चाहो तो गाइस शिव कुमार को पिक कर सकते हो और वासु सैनी फर्स्ट क्लास तरनजीत सिंह, उसके बाद वासु सैनी, फिर गौरव मिश्रा है गाइज, बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्लेयर है और निशांत देवरे। गाइज आप चाहो तो शिव कुमार को भी पिक कर सकते हो, यही चार बढ़िया है। अब हम देखेंगे सामने बैठने वाली टीम यानी गाइज यूसीसी टीम की पहले बाय पहले रिकॉर्ड भी इसको वीडियो को लाइक कर देना भाई, वीडियो तो आपके लिए थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव लगे तो, और चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि ड्रीम से रिलेटेड आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। अब हम देखेंगे यूनाइटेड क्रिकेट क्लब की पहले पहले रिकॉर्ड गाइज, लास्ट तक वीडियो को देखते रहना। रमेश सतीशन की बात लगाई तो ये अपने टीम की तरफ से गाइज एक कैप्टनसी कर रहा है। पहले वाले मुकाबले में अठारह रन प्लस वन विकेट लिया था गाइज और लास्ट वाले मुकाबले में उनचास रन प्लस वन विकेट। ये भी बहुत ही शानदार प्लेयर है गाइज, अपने टीम में जरूर जरूर रख लेना भाई, कैप्टन वाइस कैप्टन की एक अच्छी चॉइस है। मोइज मोहम्मद की बात लगाई तो ये बहुत ही बढ़िया शानदार खेलता है भाई और बहुत ही बढ़िया बॉलिंग भी कर लेता है। फर्स्ट वाला मुकाबले में गाइज दो भी ओवर कराया था बट उनको विकेट तो नहीं मिला, बट बैटिंग से इन्होंने सत्ताईस रन बनाए। लास्ट वाले मुकाबले में छत्तीस रन प्लस वन विकेट लेने में कामयाबी हुई भाई, तो अपनी टीम में चाहो तो पिक कर सकते हो। इमरान हैदर की बात लगाई तो ये विकेट कीपिंग करेगा भाई, इन्होंने फर्स्ट वाला मुकाबले में जीरो और लास्ट वाले मुकाबले में दो रन। अपने सिर्फ जीएल की टीम में ही ट्राई कर लेना, बट इसका बैटिंग रहेगा ऊपर यानी थ्री से टू डाउन।
इसके अंदर बैटिंग कर लेता है भाई। सनातनु वैसियत का बात लगाई तो उन्होंने फर्स्ट वाले मुकाबले में बाईस रन प्लस जीरो विकेट और लास्ट वाले मुकाबले में ग्यारह रन प्लस जीरो विकेट, यानी गाइज दो दो बार हर एक मैच में करता है बंदा, तो इसका लक सही रहे तो गाइज इनको विकेट भी मिल सकता है। तो अपने जीएल की टीम में जरूर जरूर पिक कर लेना। धर्मेंद्र मनानी की बात लगाई तो ये लास्ट वाले मुकाबले में जीरो विकेट और सॉरी गाइज लास्ट वाले मुकाबले में एक विकेट, उसके पहले वाला मुकाबला में जीरो विकेट, यानी गाइज दो ओवर कर लेता है। अपनी टीम में चाहो तो गाइज पिक कर सकते हो। कोस्मिन अजवी की बात लगाई तो इन्होंने लास्ट वाला मुकाबला खेला नहीं था, उसके पहले वाला खेला था बट इनको कुछ मौका ही नहीं मिला था। दिखर संतराजन की बात लगाई तो ये भी कुछ खास नहीं खेला था गाइज, लास्ट वाले मुकाबला खेला नहीं था। आफ्ताब यानी गाइज ये बॉलिंग भी कर लेते हैं और बैटिंग भी कर लेते हैं, यानी गाइज आपको बता दूँ एक से दो बार बॉलिंग करके देगा और गाइज छः से सात नंबर पे बैटिंग भी कर लेता है। अपने चाहो तो टीम में इसे पिक कर सकते हो। राजेश कुमार की बात लगाई तो बहुत ही शानदार प्लेयर गाइज, उन्होंने फर्स्ट वाले मुकाबले में गाइज वन विकेट और लास्ट वाले मुकाबले में गाइज उनको बैटिंग मिला तो बैटिंग करके बारह रन बनाए और लास्ट वाले मुकाबले में गाइज बहुत ही बढ़िया बॉलिंग करते हुए तीन विकेट चटकाई थी गाइज, अपनी टीम को जीत भी दिलाई थी। बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्लेयर गाइज राजेश कुमार, तो अपनी टीम में जरूर जरूर पिक कर लेना भाई। ललित पंजाबी की बात लगाई तो इन्होंने लास्ट वाला मुकाबला खेला नहीं था और पावेल फ्लोरोनी भी नहीं खेला था गाइज। तो इनकी तरफ से देखें गाइज इंपॉर्टेंट प्लेयर की तो गाइज रमेश सतीसन जो अपनी टीम की कैप्टनसी कर रहे हैं, मोइज़ मोहम्मद और सनातुन सनातु वैसियत क्योंकि ये बॉलिंग भी कर लेता है भाई, और एक राजेश कुमार। ये गाइज थ्री से फोर प्लेयर गाइज जो अपनी टीम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई। अब चलते हैं ड्रीम इलेवन में, वहाँ पे हम लोग प्ले पे प्ले एनालिसिस करके बता देते हैं, फटाफट से टीम बना लेते हैं भाई। गाइज आपको हमारे को फॉलो करना है तो जाकर इंस्टाग्राम पर ड्रीम इलेवन टीम एनालाइजर कर लेना है भाई, सर्च फेसबुक पेज पे कर लेना और टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना। चलते हैं हम ड्रीम इलेवन ऐप में। हे गाइज आ चुके हैं हमारे फाइनल ड्रीम इलेवन ऐप में। गाइज यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन में इमरान हैदर दिखेंगे गाइज और एस नंदी को तो खेलेगा नहीं गाइज, एस परिवार लवार देखेंगे गाइज और एल पंजाबी। इनकी प्रीव्यू की बात लगाई तो एल पंजाबी, आई हैदर और एस परिवार गाइज इसमें सबसे इंपॉर्टेंस रहेगा गाइज एस परिवार, क्योंकि गाइज आप small league head to head वाले में आप इसे भी पिक करते हुए जाना, क्योंकि इमरान हैदर ऊपर खेलने आएंगे बट इनको खेलने का उतना मतलब कॉन्फिडेंट नहीं कि यह रन बना कर दे दे। सिर्फ जेल में ट्राई करना भाई इमरान हैदर को, नहीं तो एस परिवार बढ़िया है। और बात करें गाइज बैट्समैन सेक्शन में तरनजीत सिंह और ये तो खेलेंगे नहीं, डी मनानी लास्ट वन मुकाबला साथ खेले नहीं थे, और एस बैसियात आप चाहो तो पिक कर सकते हो। गाइज राजेश कुमार जूनियर और गाइज आर पैसल ये तो खेलेगा नहीं, और अपने टीम की तरफ से करेगा गाइज एक कैप्टनसी आ रहा तो पत्ती, तो अपने चाहो तो टीम में जरूर से जरूर पिक कर लेना भाई। और प्लेयर की बात लगाई तो ई पर ऐसे कुछ खेले नहीं थे गाइज। इनकी प्रीव्यू की बात लगाई तो बैट्समैन सेक्शन में तरनजीत सिंह और ये तो खेलेंगे नहीं, ये नहीं खेलेंगे। आर थुपति और राजेश कुमार जूनियर गाइज, और इसे चाहो तो आर अबैसियत को पिक कर सकते हो। अब प्रीव्यू की बात लगाई तो दुनिया इस टीम के साथ जाएगी, यानी इन प्लेयरों के साथ जाएगी गाइज, राजेश कुमार और एस अबैसियत और गाइज तजविंदर तजविंदर सिंह, तरनजीत सिंह गाइज इनका नाम है, और आर थुपति गाइज हमारी ये चॉइस रहेगी। वहीं बात है गाइज ऑलराउंडर सेक्शन की, तो ऑलराउंडर सेक्शन में हमने मोहम्मद को पिक करा गाइज, are Satish Singh की और भी सैनी की, यानी वासु सैनी और गौरव मिश्रा। ये फोर के फोर बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है गाइज, तो अपनी टीम में जरूर जरूर फोर के फोर पिक कर सकते हो, क्योंकि गाइज सतीशन के बात गाइज तो ये बॉलिंग भी कर लेता है, बैटिंग भी कर लेता है, तो आपको उसको रखना है जो बॉलिंग करता है और बैटिंग करता है, दोनों को रख लेना है भाई। गाइज ये अहमद के बात लगाई तो ये लास्ट वाला मुकाबला खेला था, बट इनको कुछ खास मौका नहीं मिला गाइज। वही बात लगा ये चंद्रशेखरन, तो इनको भी कुछ मौका नहीं मिला, इनको भी कुछ मौका नहीं मिला। ये सही खेला था गाइज, इनको भी कुछ मौका ही नहीं मिला। अब जिन नर्द खेला था भाई, इनको भी कुछ मौका नहीं मिला। वही बात करें गाइज प्रीव्यू की, तो गाइज डी सुंदरजन अहमद की एस चंद्रशेखरन, जो आपको रहने वाले गाइज अहमद की एस चंद्रशेखरन और चाहो तो गाइज आप डी सर्जन को पिक कर सकते हो। आप प्रीव्यू में देख लेते गाइज हमारी फोर प्लेयर में गाइज चंद्रशेखरन, शाही अहमद के और गाइज डी सुंदरजन। वही बात करें गाइज अब फाइनल टीम की, तो फाइनल टीम दिखाने से पहले आपको एक बार और याद दिला दूँ कि जाकर अगर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए इस वीडियो का आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर सिंपली ज्वाइन हो जाए। फाइनल टीम आपको वहीं पे प्रोवाइड होगी, तो जाकर ज्वाइन हो जाए भाई। गाइज आप फाइनल टीम की बात लगाई तो ये हमारी फाइनल टीम है। एक तरह से गाइज ये फाइनल टीम है, बट मैं इसको डेमो बोलूँगा क्योंकि इसमें लाइनअप आने के बाद बहुत सारे चेंजेस होगी, तो चेंजेस होगी तो जाकर टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाए, वहीं पे आपको फाइनल टीम प्रोवाइड होगी। गाइज हमने विकेट के ऊपर सेक्शन में परिवार को पिक कराया गाइज, और बैट्समैन सेक्शन में थ्री को आर पति और तरनजीत सिंह और राजेश कुमार जूनियर और गाइज एम मोहम्मद आर सतीशन और भी सैनी गाइज जी मिश्रा एस शाही अहमद की और गाइज टी डी संद्रुजा। ये कुछ हमारे guys small league head to head वाली लीग के लिए टीम है। आपको जीएल खेलना है तो आपको टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाना होगा, क्योंकि मैं जीएल हेड टू हेड और स्मॉल लीग के लिए उसी पर टीम प्रोवाइड करता हूँ। उम्मीद को तो आपको समझ आएगा गाइज। वीडियो को लाइक कर देना भाई, वीडियो को लाइक करने से आप हमारा कुछ नहीं मिलता, सिर्फ मोटिवेशन मिलता है अगले मैसेज का वीडियो कवर करने का। दोस्तों ऐसा ही वीडियो के साथ मिलते रहेंगे आप लोग, जब तक के लिए best of luck, good bye.